फ्रेंड्स गार्डनिंग विद किर्ति वर्मा में आपका स्वागत है फ्रेंड्स मैं फ्लिपकार्ट से कुछ अपने गार्डन के लिए समान मंगवाई थी तो कल आ गया मैंने उसे बाहर रख दिया आप लोग तो जानते हैं कि कोरोना काल चल रहा है तो डारेक्ट हम लोग स समान को अंदर नहीं ला सकते हैं तो कल मैंने सेनेटाइज कर से बाहर छोड़ दिया था फिर आज फिर मैंने सेनेटाइज किया अच्छी तरह से इसे अब फिर मैं इसे लेकर आई हूं मैं आप लोग के साथ इसे शेयर करना चाहती हूं आपके सामने मैं इसे अन्बॉक्स क खोल के आप लोको दिखाती हुँ कि यह कैसा है चलिए फ्रेंट्स तो शुरू करते हैं अन्बोक्सिंग इस का पैकेट पैकिंग बहुत अच्छा से किया हुआ है पहले एक पॉलिथीन के शीट में इसे लगाया था चलिए फ्रेंट्स में इसे फ्रकाट के आप लोगों को दिखाती हूँ फ्रेंट्स मैंने इसे अन्बॉक्स कर दिया है काफी मिन्नत लगा इसे खुलने में काफी अच्छी प्रसे पैकेट बना के पैकेट भेजा था उन्होंने प्रेंट्स में बहुत समय लगा इसको देखें मैं अन्बॉक्स कर दी अब दिखाती हूँ उसके अंदर गया है देखें फ्रेंट्स यह पाँच प्लंटर स्टैंड है काफी अच्छा है मजबूत है अब मैं इसमें प्लंटर रखूँगी इसे भी मैं आपके साथ सेयर कर लिए प्रेंट्स देखें यह पाँच का पैक काफी अच्छा है प्रेंटिनोन का दंसे कर रखा है और मजबूत भी लग रहा है अब इसको मैं गंबला रखूंगी तभी पता चलेगा यह कैसा लग रहा है तो चलिए गार्डेन में मैं दिखाती हूँ कि कैसा लगता है इसमें गंबला प्रेंट रखना पड़ेगा देखें फिसमें दिखाती हूँ कि इस तरह का प्लेट रखिएगा तभी यह गंबला पाएगा नहीं तो यह नीचे ऐसे चला जाएगा तो आप इसे गंबले को रखने के लिए प्लेट का इस्तमाल कीचे देखें एकाव दिखाती हूँ इसे ऐसे रखें तो याराम से रख सकते हैं अगर फ्रेंट आप लोग को यह गंबला पसंद पसंद आया होगा तो आप फ्लिपकार्ट से ले सकते हैं इसका लिंक में देदूंगी और बहुत मजबूत है इसलिए आप ट्राइब कर सकते हूँ तो आज के लिए इतना ही अगर मे एक वीडियो में मिलते हैं बाई फ्रेंड्स